प्रणाम दोस्तों, मैं आरोही आप सभी का दिल से वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ होंगे एंड पॉजिटिव होंगे। आज की current energy plus channel message divine masculine के लिए है, साथ में हमारी फेमिनिन के लिए भी है। तो सबसे पहले मैं मैस्कुलिन का मैसेज आपको देना चाहूँगी कि मैस्कुलिन की जो चक्राज हैं वो एक्टिवेशन मोड पे तो हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो हायर लेवल पर इस टाइम जो अवेकन हो रहा है उनका चक्रा, वो है थर्ड आई चक्रा, जिसे हम आज्ञा चक्र कहते हैं। एक्चुअली में इस टाइम डिवाइन मैस्कुलिन का विल पावर बहुत स्ट्रांगली वर्क कर रहा है, यानी कि स्ट्रांगली वो इस विल पावर पे वर्क कर रहे हैं। किस तरह से वो अपनी एनर्जी को कैसे समझ के एंड कैसे अपने थॉट को एक जगह फिक्स करके उस चीज़ को रियलिटी में बदलना, यानी कि जिसे हम हिंदी में कह सकते हैं कि संकल्प शक्ति उनकी जागृत हो रही है और उस पर वो वर्क कर रहे हैं, और संकल्प शक्ति कैसे काम करती है इस चीज़ को भी वो जान रहे हैं। तो यानी कि उनके मन में जो डीप थॉट चल रहे हैं, जैसे कि अभी उन्होंने सोचा कि मुझे ये काम करना है तो करना ही है, तो डेफिनेटली उनकी वो काम हो रहा है, यानी कि वो एनर्जी उनकी उस काम से, उस वर्क से अलाइन हो रही है, उस एनर्जी से अलाइन हो रही है, यानी कि वो रियलिटी से बहुत जल्दी कनेक्ट हो पा रहे हैं और बहुत जल्दी उस चीज़ को रियलिटी में लेके आ रहे हैं। यानी कि इस टाइम मैस्कुलिन की करंट एनर्जी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एंड बहुत ज़्यादा मैग्नेट की तरह वर्क कर रही है। बहुत इमीडिएटली उनका सारा आंसर्स या कुछ जो वो मांग रहे हैं या किसी के लिए प्रेयर कर रहे हैं, बहुत जल्दी बहुत इमीडिएटली वो कंप्लीट हो रही है। यहीं पे अगर मैं बात करूँ हमारी फेमिनिन की, तो फेमिनिन थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन वाली एनर्जी को फील कर पा रही हैं। थोड़ा सा उनको ऐसा लग रहा है कि जैसे गुस्सा और थोड़ी थोड़ी सी ऐसी उनको उदासी फील हो रही है। तो ये एनर्जी आपको इसलिए फील हो रही है फेमिनिन, क्योंकि चक, चक्रास की एनर्जी है जो आप डेली इनर वर्क करते हैं एंड डेली फोकस एनर्जी में रहते हैं, तो कहीं ना कहीं आपके चक्रास ने या आपके बॉडी ने बहुत ज़्यादा एनर्जी को रिसीव कर लिया है या बहुत ज़्यादा ओवरफ्लो हो रहा है, और जिसके चलते एनर्जी आपकी रिलीज़ नहीं हो पा रही है। कहीं ना कहीं आपकी किसी चक्रास पे स्टक रह गई हो गई है एनर्जी, या क्राउन चक्रा पे जाके स्टक हो गई है, या फिर आपकी जो ऊर्जा है वो आपसे इंक्रीज़ होते हुए वो डायरेक्ट यूनिवर्स की एनर्जी से कनेक्ट नहीं हो पा रही है, जिसके चलते आपके अंदर बहुत ज़्यादा एनर्जी फील हो चुकी है और वो आपको फ्रस्ट्रेट कर रही है। जिसका सिस्टम्स आप इस तरह से पता कर सकते हैं कि आपको सबसे ज़्यादा मतलब भूख में कमी हो रही है, मतलब भूख कम लग रही है, पेट हमेशा भरा भरा फील हो रहा है, बहुत कम खाने पीने का मन हो रहा है और थोड़ा सा मन भी आपका उदास हो जाता है। कभी सडनली बहुत खुश हो रहे हैं, कभी सडनली बहुत लो जा रहे हैं। एक्चुअली में एनर्जी आपकी कभी इधर तो कभी उधर, उस साइड इधर साइड में मतलब ट्रेवल कर रही है, और दोनों को बैलेंस करने के लिए आपको क्या करना है, कि जब भी मेडिटेशन करने आप बैठें तो अपनी एनर्जी को फील करें कि क्राउन चक्रा से बाहर यूनिवर्स के साथ अलाइन हो रही है और उसी तरह से अपनी एनर्जी को अलाइन करें। साथ में कुछ ऐसा मूवमेंटिंग वाला काम करें या मूवमेंट वाला, मतलब सॉरी मूवमेंट नहीं, मूविंग वाला काम करें जिससे कि बॉडी आपका हिला, हिलता रहे, डुलता रहे, या योगा कर सकते हैं जिसमें मतलब बॉडी सबसे ज़्यादा वर्क करे, बॉडी थोड़ा सा थकान फील करे, क्योंकि जो वो एनर्जी है वो रिलीज़ होना चाहती है। अगर वो रिलीज़ नहीं होगी तो फिर आप उस एनर्जी को कैसे रिलीज़ करोगे? फ्रस्ट्रेशन में जाके, गुस्से में जाके, उदास होके या पर्दिंग में जाके उस एनर्जी को आप रिलीज़ करोगे। तो ऐसा आपको नहीं करना है, गलत जगह पे एनर्जी को वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि इतनी मेहनत से आपने उस एनर्जी को राइज़ किया है मेडिटेशन में जाके एंड अपनी वर्क करके, और उस एनर्जी को अगर आप ऐसी चीज़ों में वेस्ट करोगे तो उसका कोई भी मीनिंग नहीं है, यानी वापस आप उसी एनर्जी को अट्रैक्ट करोगे। तो आपको करना क्या है, या तो दूसरों के लिए प्रेयर करो या फिर मदर अर्थ के लिए हीलिंग भेजो, और उसके बाद भी अगर आप हैवी फील कर रहे हैं तो डांस करो, म्यूजिक प्ले करो या म्यूजिक पे म्यूजिक रिकॉर्ड करो या सिंगिंग करो, मतलब ऐसे कुछ काम करो जिससे कि आपकी एनर्जी बाहर निकले। अगर कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं तो रूम बंद करके ज़ोर से चिल्लाओ और एकदम से फील करो कि सारी एनर्जी आपको बाहर निकालनी है, ताकि जो आपको फ्रस्ट्रेशन वाली एनर्जी हो रही है वो पूरी तरह से रिलीज़ हो सके। अगर ये एनर्जी आप किसी और पे अप्लाई करेंगे तो वो कर्मा क्रिएट करेगा, ठीक है। तो आपको कर्मा भी क्रिएट नहीं करना है, किसी से कुछ कहना भी नहीं है। तो आपको क्या करना है, अपने आप को अपने आप से ही बैलेंस करना है। तो इस तरह से अपने आप को बैलेंस कीजिए। थोड़ा सा फेमिनिन की एनर्जी हाई लेवल पे रहेगी, बिकॉज जब मैस्कुलिन की एनर्जी हाई लेवल पे है और मैस्कुलिन का आज्ञा चक्र जब ओपन हो रहा है तो डेफिनेटली एनर्जी नॉर्मल नहीं है, बहुत हाई लेवल की एनर्जी चल रही है। तो उस हाई एनर्जी को रिसीव करने के साथ साथ में बैलेंस करने की भी ज़रूरत होती है। तो बैलेंस करने के लिए हमें प्रॉपर एनर्जी का यूज़ करना है, किस तरह से कैसे कहाँ पे एनर्जी को लेके जाना है, कैसे किस तरह से लोगों को एनर्जी सर्व करनी है, ताकि वो रिटर्न में जो एनर्जी वापस आपको रिटर्न हो तो अच्छी ही एनर्जी आपको रिटर्न हो। तो इस तरह से अपनी उस पावर को, उस धरोहर को जो आप डेली मेडिटेशन में लेके आते हैं, डेली उस मेडिटेशन में जा कर के अपनी आई मीन अपनी एनर्जी को एक्टिवेट करते हैं, तो उस धरोहर को, उस पूंजी को, उस एनर्जी पूंज को ऐसी जगह पे लगाइए जहाँ कि जब आपको रिसीव हो तो वो पॉजिटिव एनर्जी इतनी हाई वाइब्रेशन में लौटे ताकि आपको पूरी तरह से पॉजिटिव फील कराए, पूरी तरह से बैलेंस फील कराए। गाइस, मैं छत पे हूँ तो मेरा बैकग्राउंड का शोर आ सकता है, तो प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा। बाय द वे मौसम बहुत अच्छा है, एनर्जी बहुत अच्छी चल रही है, लेकिन ये एनर्जी है खुद के साथ में अलाइन होने की, अपनी माइंड बॉडी को अलाइन करने की एंड स्पिरिट को भी अलाइन करने की। बट यहाँ पे सबसे पॉजिटिव पार्ट जो है वो है डिवाइन मैस्कुलिन का आज्ञा चक्र ओपन होना, क्योंकि अगर डिवाइन मैस्कुलिन का अगर विल पावर बढ़ता है तो ही वो अपना एक्शन लेने के लिए अपने आप को आगे लेके आएँगे। पहले की चैनलिंग में मैं बता चुकी हूँ कि डिवाइन मैस्कुलिन एक्शन लेने के लिए रेडी हैं, लेकिन रेडी के साथ साथ में हमारे अंदर उस चीज़ को करने के लिए एनर्जी होनी चाहिए, हमारे अंदर वो विल पावर होना चाहिए कि हाँ डेफिनेटली मैं ये काम कर सकता हूँ। क्योंकि कहीं ना कहीं मैस्कुलिन के अंदर बहुत सारे गिल्ट्स होते हैं, बहुत सारे फियर की एनर्जी होती है, जिसके चलते वो कहीं ना कहीं स्टॉप हो जाते हैं इस एक्शन को लेने के लिए। लेकिन अब क्या है कि वो पिल विल पावर जो है पूरी तरह से एक्टिवेट हो रहा है, जिसके चलते अब पूरी तरह से बहुत अच्छे से बहुत नॉर्मली वो एक्शन ले पाएँगे एंड कमिटमेंट वाली एनर्जी को वो आपके लिए सर्व कर पाएँगे या आपको प्रोवाइड कर पाएँगे। तो इसके लिए हमारे फैमिली को एलिबल रहना है, बैलेंस रहना है और रेडी रहना है। साथ ही साथ में अपने आप को भी बैलेंस करते रहना है, हील करते रहना है और नेचर के साथ जितना हो सके कनेक्शन क्रिएट करके रखना है। यानी कि उनके साथ में बैलेंस कीजिए, हील कीजिए, ताकि आपके अंदर जो भी ब्लॉकेज बार-बार आपको रोक लेते हैं, बार-बार आपके अंदर मतलब उस चीज़ को आगे नहीं बढ़ने देते हैं, आपकी ऊर्जा को बाकी के चक्राजों में नहीं पहुँचने देते हैं, तो जिसके चलते एनर्जी आपकी किसी एक चक्र पे आकर के ब्लॉक हो जाती है और उसकी वजह से आपको बहुत सारे प्रॉब्लम्स को फेस करना होता है। तो उसके लिए क्या करना है कि मॉर्निंग में या नाइट में नेचर के साथ में स्पेंड कीजिए, आकाश के नीचे बैठिए, खुले आकाश के नीचे बैठिए नाइट में और स्पेंड कीजिए इन तारों को, इस आ, मतलब रात को देखिए, इस हवा को महसूस कीजिए, हर चीज़ को महसूस कीजिए, बहुत कनेक्टिविटी बनाइए ताकि आपको इन सब की ऊर्जा एक एक चक्र, एक एक प्रॉब्लम, एक एक ब्लॉकेज पूरी तरह से ओपन हो पाए और वहाँ से जो ऊर्जा जो है डार्क ऊर्जा वो पूरी तरह से ओपन होकर रिलीज़ हो पाए। तो उसके लिए हमें नेचर का सपोर्ट लेना होगा, तो नेचर ही हमें पूरी तरह से हील कर सकती है। तो या गाइज़, ये है आज की चैनलिंग। आई होप आपके साथ में रेजोनेट हुई है। रेजोनेट हुई है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। साथ में आज मैं थोड़ा ही बोल पाऊँगी, वैसे मेरी आज की चैनलिंग में बहुत सारी मिस्टेक हो गई हैं बीच-बीच में, तो प्लीज़ इग्नोर कर दीजिएगा। थोड़ा सा थोड़ा सा मतलब चैनलिंग देना <laughs> बहुत ज़रूरी था और चीज़ें थोड़ी सी होता है ना कि फैमिली में है तो थोड़ा बहुत चलता रहता है, लेकिन मैं अपने आप को पॉजिटिव में हूँ और बैलेंस में हूँ, बट लेकिन वो है कि जल्दी जल्दी करना है क्योंकि मुझे और भी चीज़ों को देखना है, तो उसके वजह से थोड़ा सा मे बी मिस्टेक्स हो गई हैं बीच में, तो उनको इग्नोर कर दीजिएगा। हालाँकि मुझे वीडियो देने का नहीं था टाइम, बट मैंने आप सबके लिए थोड़ा सा टाइम निकाला है क्योंकि ये देना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि हमारी फैमिली जो है फ्रस्ट्रेशन में जा रही है और फ्रस्ट्रेशन में जा कर के वो कुछ गड़बड़ करें, इससे अच्छा है कि उन्हें मैसेज मिल जाए और वो अपने आप को इसी टाइम में बैलेंस कर लें एंड फिर से इस एनर्जी के साथ में अलाइन हो जाएँ जो डिवाइन की तरफ से पूरी तरह से रिसीव आई मीन रिलीज़ हो चुकी है। ठीक है, तो उसके लिए एक्टिवेट रहिए एंड रेडी रहिए। और इसी के साथ में मैं चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए और नेचर के साथ में टाइम स्पेंड कीजिए। तो या इसी के साथ चलती हूँ, बाय बाय।